हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम एनालिसिस करेंगे bank nifty का। यहाँ पे आपको पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम दिखाई दे रहा है। आज की हम वीडियो की शुरुआत कुछ इंटरेस्टिंग चीजों के साथ करेंगे। मैं आपको यहाँ पे कुछ समझाना चाहता हूँ। फिलहाल आप इस ये देख के ये तो समझ गए होंगे कि हमारे चारों पैटर्न्स में से एक पैटर्न है। मैंने आपको चार पैटर्न बताए हुए हैं। तो यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन वाला पैटर्न है। ऊपर आपको रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, नीचे आपको सपोर्ट दिखाई दे रहा है। दरअसल इसका डिस्कशन हम करेंगे, अभी करेंगे और हर रोज करते हैं इस तरह के डिस्कशन। आप समझ गए होंगे इसे देख के। फिलहाल मैं आपको जो समझाना चाहता हूं उसमें फोकस करो। आपको यहाँ पे एक लेवल ये दिखाई दे रहा है, एक लेवल ये दिखाई दे रहा है। अब नीचे वाले लेवल की बात करेंगे, thirty six thousand two hundred का लेवल है जो कि आपके साथ कल भी डिस्कस किया गया था। अब मैं आपको यहाँ पे जो समझाना चाहता हूं वो है ये thirty six thousand three hundred का लेवल। अब इस चीज को समझो कि यहां पे अब मैं आपको इंपॉर्टेंट बताऊंगा कि thirty six thousand three hundred level important है। अब मैं ये आपको कोशिश करूंगा समझाने की कि ट्रेडिंग किस तरीके से मार्केट में की जाती है, पोजीशन किस तरीके से मार्केट में ली जाती है, वेरिफिकेशन कब कैसे किया जाता है कि अब हमें सेलिंग पोजीशन बनानी चाहिए फिर बाइंग पोजीशन बनानी चाहिए, लेवल टूट चुका है कि नहीं। अगर मैं आपसे कहूं कि thirty six thousand three hundred एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, यहां पे आपको दिखाई दे रहा है मार्केट ने सपोर्ट लिया। ट्वेंटी फिफ्थ को देखोगे आप, मार्केट ने यहां पे क्या लिया, रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया। ट्वेंटी टू को जाएंगे, हमें यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट दिखाई दिया। ट्वेंटी को भी मार्केट ने सपोर्ट और रेजिस्टेंस दिखा के बताया है कि ये लेवल कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी नीचे वाले लेवल को भूल जाओ। अगर मैंने आपको ये कहा कि thirty six thousand three hundred का अगर हमें ब्रेकडाउन मिला, प्राइस नीचे सस्टेन किया, तो हमें सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। समझ गए? अब यहां पे जो रोल आता है वो रोल आता है thirty six thousand two hundred का। रीजन, अब ये लेवल हमारे लिए पहले भी सपोर्ट की तरह काम कर चुका, इवन रेजिस्टेंस की तरह भी काम कर चुका, और रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट मिल रहा है तो अब ये रेजिस्टेंस नहीं रह के हमारे लिए सपोर्ट बन जाएगा। यानी कि thirty six thousand three hundred भी मैं आपको सपोर्ट बता रहा हूं और thirty six thousand two hundred भी मैं आपको सपोर्ट बना रहा हूं। अगर मैं आपसे ये कहूं कि thirty six thousand three hundred का अगर ब्रेकडाउन होगा तो आपको तुरंत सेलिंग पोजीशन नहीं बनानी चाहिए, आपको इंतजार करना चाहिए thirty six thousand two hundred के भी ब्रेकडाउन का।
समझ गए ये पिवट पॉइंट देखना क्यों जरूरी होता है या ऑप्शन चेन में ओपन इंटरेस्ट देखना क्यों जरूरी होता है। अगर मैं आपके साथ thirty six thousand two hundred discuss ही नहीं करता, बस ये बता देता कि thirty six thousand three hundred एक इंपॉर्टेंट लेवल है, अगर इसका ब्रेकडाउन मिला तो आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। लेकिन यहाँ पे मैंने डिस्कस इसलिए किया है thirty six thousand two hundred क्योंकि ये भी एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। भले हमें thirty six thousand three hundred का ब्रेकडाउन मिल जाए, लेकिन मार्केट यहाँ पे सपोर्ट लेके रिवर्स हो सकता है, तो बहुत लोगों के लॉसेस भी हो सकते हैं। इसलिए प्रॉपर हमें एस एल लगाना चाहिए। दूसरी चीज, नजदीकी हमें रेजिस्टेंस भी देखना चाहिए और नजदीकी सपोर्ट भी देखना चाहिए। यहाँ पे नजदीकी ही सपोर्ट हमें thirty six thousand two hundred पे दिखाई दे रहा है। समझ गए मैं आपको क्या समझाना चाह रहा था कि अगर सिर्फ ऊपरले लेवल का ही डिस्कशन होता तो आपको ये खुद से देखना है कि thirty six thousand two hundred हमने कल डिस्कस किया है, ये भी एक मार्केट के रिवर्सल का कारण बन सकता है, एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरह काम कर सकता है। अगर हम सेलिंग पोजीशन बनाने के बारे में सोच रहे हैं तो बेहतर ये होगा कि हम इन दोनों लेवल का ब्रेकडाउन होने दे, प्राइस नीचे सस्टेन होने दे, तभी हमें एक अपॉर्चुनिटी के बारे में हम सोच के चल सकते हैं। समझ में आ गया अच्छे तरीके से? आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको यहाँ पे डिस्कस करूंगा कि आज मार्केट ने कौन कौन से इंपॉर्टेंट लेवल बनाए। यहाँ पे आप देखेंगे रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है thirty six thousand six hundred पे हमें एक रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, तो कल भी आप इसे एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के रूप में मान के चलेंगे। ये लेवल पहले भी काफी इंपॉर्टेंट रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए अठारह को हमें यहाँ पे सपोर्ट भी देखने को मिला, रेजिस्टेंस भी देखने को मिला। उन्नीस को आप देखेंगे एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट देखने को मिला। ट्वेंटी फर्स्ट को देखेंगे मार्केट ने एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस भी दिखाया, ब्रेकआउट देने के बाद एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट भी दिखाया। और आज देखेंगे छब्बीस को भी मार्केट ने यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया, तो thirty six thousand six hundred हमारे लिए रेजिस्टेंस की तरह काम करता हुआ नजर आएगा। फिर यहाँ पे आप देखेंगे जो इंपॉर्टेंट लेवल नजर आया है thirty six thousand four hundred, जहाँ पे मार्केट रुकता हुआ नजर आया है। पर लेकिन मैं आपसे ये कहूंगा कि ना तो आपको इसे रेजिस्टेंस मान के चलना है और ना ही सपोर्ट मान के चलना है, क्योंकि मार्केट इसके काफी नजदीक है। आपको इंतजार करना है। अगर इसका ब्रेकआउट मिलके प्राइस ऊपर सस्टेन होता है तो ये आपको सपोर्ट की तरह काम करता हुआ नजर आएगा। अगर इसका ब्रेकडाउन होकर प्राइस नीचे सस्टेन होता है तो ये आपको रेजिस्टेंस की तरह काम करता हुआ नजर आएगा। ये तुरंत ही मार्केट में आपको समझना पड़ेगा। तो फिलहाल आप यहाँ पे समझ गए कि thirty six thousand six hundred एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। अब हम सीधा चलते हैं प्राइस एक्शन की मदद से सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे, जो हम पहला डिस्कशन करेंगे। अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिली या फिर फ्लैट ओपनिंग देके मार्केट ने आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया, इन दोनों ही सिचुएशन पे जो हमें रेजिस्टेंस नजर आ रहा है thirty six thousand six hundred हमें एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के रूप में दिखाई दे रहा है। इसका जस्ट हमने अभी अभी डिस्कशन भी किया है। छब्बीस को देखोगे आपको यहाँ पे दो बार मार्केट रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता हुआ नजर आया। बाईस को देखें, बाईस को भी मार्केट ने इसी जोन में रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया और वहां से हमें गिरावट देखने को मिली। ट्वेंटी फर्स्ट को देखिए मार्केट ने पहले रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया, ब्रेकआउट देने के बाद मार्केट यहाँ पे सपोर्ट की तरह काम करता हुआ नजर आया। फिर देखिए नाइनटीन को एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट के रूप में नजर आया। अठारह को देखिए मार्केट ने पहले सपोर्ट लिया, ब्रेकडाउन देने के बाद रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया, ब्रेकआउट देने के बाद फिर से सपोर्ट की तरह एक्ट किया। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिला उसके बाद जो हमें इंपॉर्टेंट लेवल नजर आ रहा है ये थर्टी सेवन थाउजेंड का इंपॉर्टेंट लेवल नजर आ रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे ट्वेंटी फर्स्ट को देख सकते हैं, आपको इसी जोन के आसपास आपको मार्केट ने रेजिस्टेंस दिखाया और यहीं पे क्लोजिंग दी। नाइनटीन को देखिए, नाइनटीन को शुरुआत में ही एक रेजिस्टेंस दिखाया, फिर अपने लास्ट टाइम में भी रेजिस्टेंस दिखाया और इसी जोन के आसपास से मार्केट ने रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करके एक अच्छी खासी गिरावट भी दिखाई। हालांकि इसका ब्रेकआउट दिया था मार्केट ने, लेकिन प्राइस ऊपर सस्टेन नहीं कर पाया। अठारह को भी आप देखेंगे ये एक रेजिस्टेंस के रूप में आपको दिखाई दिया। वहीं पे हम अपना दूसरा डिस्कशन कर लेते हैं। अगर आपको गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली या फिर फ्लैट ओपनिंग देके मार्केट ने आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखाया, तो जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है ये thirty six thousand two hundred पे नजर आ रहा है। अब आपके दिमाग में ये घूमना शुरू होगा। वीडियो की शुरुआत हमने इसी लेवल से की थी। यहाँ पे मैंने आपके साथ थर्टी सिक्स थाउजेंड जो थ्री हंड्रेड का लेवल है ये डिस्कस नहीं किया। यहाँ पे इसका भी तो डिस्कशन किया था हमने वीडियो की शुरुआत में, क्योंकि मैं आपको ये बता के चल रहा हूं कि अगर इसका ब्रेकडाउन मिला तो इंपॉर्टेंट जो सपोर्ट बनेगा वो थर्टी सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड पे बनता हुआ नजर आएगा, क्योंकि एक कारण हो सकता है मार्केट के रिवर्सल का। अगर इसका ब्रेकडाउन मिल गया तो नीचे का कौन सा लेवल होगा वो भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर आप देखेंगे आज भी हमें यहाँ पे एक सपोर्ट देखने को मिला इस जोन के आसपास। बाईस को देखिए हमें इंपॉर्टेंट सपोर्ट नजर आया था, ब्रेकडाउन देने के बाद हमें रेजिस्टेंस में नजर आया था। बीस को देखिए एक इंपॉर्टेंट काफी अच्छा सपोर्ट मार्केट ने यहाँ पे दिखाया था। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है फिर जो हमें सपोर्ट नजर आ रहा है ये thirty five thousand eight hundred पे हमें यहाँ पे सपोर्ट देखने को मिल रहा है। ट्वेंटी फिफ्थ को आप देख के चल सकते हैं, इसी जोन में हमें मार्केट ने सपोर्ट दिखाया। तो ये तो डिस्कशन होगा प्राइस एक्शन की मदद से सपोर्ट और रेजिस्टेंस का। अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूं नो ट्रेडिंग जोन पे। यहाँ पे देखेंगे आपको दो रेड लाइन दिखाई दे रही है। ऊपर वाली लाइन की बात करेंगे thirty six thousand five hundred eleven, जो कि आप देखेंगे ट्वेंटी का हाई भी है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है, प्राइस ऊपर सस्टेन करता है, तो आपको मिल सकती है बाइंग अपॉर्चुनिटीज। साथ के साथ आपको यहाँ पे ध्यान ये भी रखना है, अगर इसका ब्रेकआउट मिला तो ट्वेंटी के डे हाई का भी आपको ब्रेकआउट मिलेगा। उस सिचुएशन पे पॉसिबिलिटी रह सक, रह सकती है यहाँ पे डे हाई के ब्रेकआउट वाली स्ट्रेटेजी भी आपको काम करती हुई नजर आएगी। नीचे वाले लेवल की बात करेंगे, आप देखेंगे thirty six thousand two hundred sixty nine, जो कि आप देखेंगे छब्बीस का लो है। साथ के साथ एक बात और नोटिस करो, ट्वेंटी फिफ्थ के हाई के नजदीक है।
लगभग सेम, समझ रहे हो ना। अगर इसका ब्रेकडाउन हुआ, प्राइस नीचे सस्टेन किया, तो आपको मिल सकती है सेलिंग अपॉर्चुनिटीज। साथ के साथ आपको ये भी देखना है, अगर इसका ब्रेकडाउन हुआ तो छब्बीस के डे लो का भी आपको ब्रेकडाउन मिल रहा है, यानी कि यहाँ पे डे लो के ब्रेकडाउन वाली स्ट्रेटेजी भी आपको काम करती हुई नजर आएगी। अब ऊपर की तरफ हमारे क्या लेवल होने वाले हैं, नीचे की तरफ क्या लेवल होने वाले हैं, इनका डिस्कशन करेंगे हम पिवट पॉइंट की मदद से। यहाँ पे देखेंगे अगर bank nifty में आपको एक पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला, उस स्थिति में जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये thirty six thousand seven hundred fourteen पे नजर आ रहा है। अगर इसका ब्रेकआउट मिल गया, जो हमें दूसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है ये thirty six thousand nine hundred seven पे आपको दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसका भी ब्रेकआउट मिल गया, जो हमें तीसरा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, तीसरा रेजिस्टेंस बताने से पहले मैं आपको बता दूं, किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। यहाँ पे हमें तीसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, ये thirty seven thousand two hundred twenty eight पे नजर आ रहा है। वहीं बात करें bank nifty में, अगर आपको देखने को मिला नेगेटिव मोमेंटम, उस स्थिति में जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है ये thirty six thousand two hundred forty four पे नजर आ रहा है। अगर इसका ब्रेकडाउन हुआ, जो हमें दूसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है ये thirty five thousand nine hundred fifty five पे आपको दिखाई दे रहा है। अगर इसका भी ब्रेकडाउन मिला, जो हमें तीसरा सपोर्ट दिखाई दे रहा है ये thirty five thousand six hundred sixty five पे आपको तीसरा सपोर्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब एक नजर हम डालते हैं ऑप्शन चेन पे। यहाँ पे देखेंगे ऑप्शन चेन पे अगर आप ध्यान देंगे, यहाँ पे हमने एक्सपायरी सेलेक्ट कर रखी है अट्ठाईस अप्रैल की। कॉल की साइड हम देखने वाले हैं रेजिस्टेंस को, पुट की साइड हम देखने वाले हैं सपोर्ट को। रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो thirty six thousand five hundred पे आपको एक रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, जहां पे आप देखेंगे thirty six point four lakh का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है, फिर आप देखेंगे thirty six thousand nine hundred, जहां पे आपको twenty eight point three lakh का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। वहीं बात करें सपोर्ट की तो थर्टी सिक्स थाउजेंड पे आपको एक सपोर्ट नजर आ रहा है, जहां पे आप देखेंगे ट्वेंटी पॉइंट थ्री लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। अगर इसका ब्रेकडाउन हुआ, फिर आप देखेंगे thirty five thousand five hundred पे, जहां पे आपको सेवनटीन पॉइंट फोर लाख का आपको यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है। दोस्तों अगर आप फ्री में अपनी नॉलेज को इंक्रीज करना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी Website को विजिट करें। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Website का लिंक मिल जाएगा, आपकी स्क्रीन पे शो रहा है, आप इसे गूगल में भी सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे आपको हर तरह की नॉलेज प्रोवाइड की जा रही है। कैंडलस्टिक पैटर्न्स के बारे में समझाया जा रहा है, how to invest कैसे करना है, इंडिकेटर एक्सप्लेन किए जा रहे हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग से रिलेटेड, प्राइस एक्शन से रिलेटेड, स्विंग ट्रेडिंग से रिलेटेड आपको आर्टिकल प्रोवाइड किए जा रहे हैं। इन्हीं में वीडियो भी प्लेस की जाती है। वीडियो को लाइक कीजिएगा, मुझे कमेंट करके बताएगा कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, आपके लिए कितने हेल्पफुल है। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.